गूगल पे बाजीराव सिंघम टाइप कर ले, पता चल जाएगा तेरा बाप चीज क्या है।
मुझे पता है, पता है मुझे कि तुम थंबनेल देखकर अंदर आए हो और सोच रहे हो कि सुहानी ऐसा कैसे कह रही है कि ये कल की आई मूवी स्त्री सिंघम जैसी फ्रेंचाइजी को कैसे टक्कर दे सकती है।
वाह, इसको अभी का अभी आई ए एस घोषित कर दो।
सिंघम एक मास मसाला मूवी है जिसमें बड़े बड़े स्टार हैं, लेकिन स्त्री जैसी मूवी जो एक horror comedy universe है, दोनों का जॉनर भी अलग है। स्टार कास्ट में जमीन आसमान का अंतर है। स्त्री में Shraddha Kapoor है, Rajkummar Rao है, पंकज त्रिपाठी जैसे एक्टर्स हैं, कोई बड़ा स्टार ही नहीं है।
हैं, अब लग रहे हो असली राजकुमार।
और यहाँ सलमान खान, Ajay Devgn, अक्षय कुमार, रणवीर सिंह कैसे टक्कर दे सकती है? कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, धीरज रखो, डिटेल में समझाती हूँ। और इसको समझने के लिए तुम्हें थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाना पड़ेगा। अब याद करो, सूर्यवंशी में Ajay Devgn का कैरेक्टर अक्षय कुमार से क्या कहता है? यही कहता है ना कि अरे बहुत सालों बाद भाई, मतलब अचानक से तुम दोनों का कनेक्शन कहाँ से आया? फिर सूर्यवंशी में अचानक से कहता है कि ये काम एक कमीना कर सकता है, कौन, कैसे, कहाँ, मतलब किसी बात की कोई भी बैक स्टोरी नहीं है। सिम्बा को कैसे बुलाया जाता है, सूर्यवंशी को क्यों बुलाया जाता है, किसी चीज की कोई बैक स्टोरी नहीं दिखाई जाती। किसका किससे क्या कनेक्शन है, ये सारी चीजें भी तो दिखाना बनता था ना। और ये वही जगह है जहां पर सिंघम का cop universe पीछे छूट जाता है। Stree यूनिवर्स से आप याद करो, Stree यूनिवर्स में उन्होंने भेड़िया और स्त्री को किस तरीके से कनेक्ट किया। अभिषेक बनर्जी का कैरेक्टर दोनों शहरों को जोड़ता है, और हाँ, वरुण और राजकुमार का कैरेक्टर एक दूसरे के लिए अभी भी अजनबी है, दोनों के बीच में कोई दोस्ती नहीं है। और अगली मूवीज में वैम्पायर मूवी में आयुष्मान खुराना, अपार शक्ति खुराना है, तो वहां से वैम्पायर का कनेक्शन चंदेरी से आएगा और भेड़िया भी कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि Stree 2 में इसका पहले से ही जिक्र मिलता है। उनके पास हर चीज के ठोस सबूत हैं, हर चीज को एक दूसरे से कनेक्ट किया गया है, क्योंकि सारी चीजें पहले से प्लान की गई हैं। और इसी तरीके से बनता है एक यूनिवर्स। वहीं दूसरी तरफ cop universe में बस एक ही कनेक्शन है, सिंघम और सिम्बा, जो सिम्बा में मेंशन किया गया है। लेकिन सूर्यवंशी में तो सीधा सिम्बा को कॉल कर देता है, बाकी सब कुछ एक झटके में दिखा दिया जाता है, क्योंकि पहले आपने कुछ सोचा नहीं, फिर एकदम से आपने सारी चीजें प्लान की कि चलो हम एकदम से जग गए हैं, आज हम इन सबका कनेक्शन बिठा देंगे और हम एकदम से सब यूनिवर्स बना लेंगे। अगर आप एक वेल स्टैब्लिश्ड यूनिवर्स बनाना चाहते थे तो आपको स्त्री जैसी मूवी से कुछ सीख ले लेनी चाहिए थी, अगर अगर आप यूनिवर्स बनाना चाहते थे तो।
और सबसे मजेदार बात पता है क्या है, जितने भी कैरेक्टर इस cop universe में है ना, वो ऑलरेडी कहीं ना कहीं दूसरे यूनिवर्स में अलग से डिफाइंड कैरेक्टर्स हैं। अब दीपिका पादुकोण को ही ले लो, वो स्पाई यूनिवर्स में है ऑलरेडी। अक्षय कुमार Stree यूनिवर्स का पार्ट है, चुलबुल पांडे स्पाई यूनिवर्स का पार्ट है। यानी कि दूसरे यूनिवर्स के लोगों को अपने यूनिवर्स में भरने की कोशिश की गई है। यानी कि तुम दूसरे यूनिवर्स के लोगों को अपने यूनिवर्स में लाने के लिए जबरदस्ती कोशिश कर रहे हो। आपके पास तो कोई यूनिवर्स था ही नहीं, आप जबरदस्ती का यूनिवर्स बना रहे हो। भाई अगर आपको यूनिवर्स बनाना है तो मेडॉक फिल्म्स की तरह बनाइए। स्त्री, भेड़िया, मुंजिया, Stree 2, इनकी सारी की सारी फिल्में आपस में आपको कनेक्टेड लगती हैं, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट तक। कहीं पर भी आपको ऐसा फील नहीं होगा कि ये चीजें एक दूसरे से कनेक्टेड नहीं है। देखो मेरे पास एक आइडिया है, सुहानी सोल्यूशन के साथ भी आती है यार। अगर आप अपने यूनिवर्स को सही तरीके से स्टैब्लिश करना चाहते हो ना, तो सिंघम वर्सेस सूर्यवंशी कर दो, यानी कि Ajay Devgn वर्सेस अक्षय कुमार, तब जाकर बात बनेगी। बाकी सारे यूनिवर्स में भी ऐसा ही होता है, जैसे कि टाइगर वर्सेस पठान, ये मुकाबला पूरे cop universe का एंगल बदल देगा। देखो यार, Singham Again का trailer देखने के बाद ना एक चीज तो कंफर्म हो गई है कि Rohit Shetty साहब को ना trailer काटना आता ही नहीं है, उन्हें बस लोगों का काटने की आदत हो चुकी है अब।
लेकिन पूछता छत्रपति शिवाजी महाराज को है।
देखो यार, सिम्बा के trailer को देखो, सूर्यवंशी के trailer को देखो, इनफैक्ट Singham Again के trailer को देखो, उनके किसी भी मूवी के trailer को देख लो, हर किसी के trailer में वो अपने कैमियोज के बारे में चीख चीख कर चिल्ला चिल्ला कर बता देते हैं कि हाँ भैया हम कैमियो कर रहे हैं अपनी मूवी में इस बंदे का। वहीं पर Stree यूनिवर्स में अक्षय कुमार का जब कैमियो किया गया था तो बातें हो रही थी, जैसे कानाफूसी टाइप बातें होती हैं वैसी चीजें चल रही थी, लेकिन मैडॉक फिल्म ने इस बात का कहीं पर भी ऑफिशियली कंफर्मेशन नहीं किया कि भाई हाँ हम अक्षय कुमार का कैमियो कर रहे हैं अपनी मूवी में। और जब हमारे लिए, हम जनता के लिए जब एक सरप्राइज के तौर पर ये मूवी हमें दिखा तो हमें देखने में कितना मजा आया। चीजों को सरप्राइज के तौर पर जब जनता के लिए रखोगे तो भाई ज्यादा मजा आएगा। trailer में ही सब कुछ दिखा दिया, मूवी के लिए कुछ तो बचा लेते Rohit Shetty साहब, स्त्री से कुछ सीख लेते यार, यूनिवर्स बनाना नहीं सीखे, trailer काटना नहीं सीखे, तो आप स्त्री से कैसे आगे निकल पाओगे।
इतिहास खुद को दोहराने वाला है, एक वचन के लिए।
तो भाई लास्ट में मैं बस इतना ही कहना चाहती हूँ कि ना तो आपने कुछ सरप्राइज रखा और यूनिवर्स के नाम पर आप कहते हो कि एक दिन सो कर उठे तो कहा सिम्बा सूर्यवंशी सबको बुलाओ चलो यूनिवर्स बना दो, ऐसे नहीं चलता है। आप स्त्री से आगे बिल्कुल नहीं निकल सकते। बाकी तुम बताओ तुम्हारा इस पर क्या कहना है, तुम्हें भी लगता है क्या कि रोहित शेट्टी का यूनिवर्स खिचड़ी ज्यादा है, यूनिवर्स कम है? मैं मिलूंगी तुम्हें नेक्स्ट वीडियो में, तब तक तुम्हारा क्या मानना है इस पर जरूर बताना। तब तक filmy jaat girl को सब्सक्राइब कर लो, इस वीडियो को लाइक और शेयर कर लो।